अगर आपका भाई प्रधान मंत्री होता तो तो क्या आप पतंग बेच रहे होते हैं या फिर पेट्रोल पंपर अटेंडरेंट या किसी गौशाला में हेलपर होते हैं अगर आपका बेटा प्रधानमंत्री होता तो क्या आप लाइन में पैसे लेने के लिए खड़ी होती है। जरा सोचिये। मैं विक्रम बजाज फिर एक बार लेकर आया हूँ खबरों के पीछे का रिसर्च और साच। आज हमारे पास हैं एक ऐसे नीता जो देश की सियासत की सबसे उची कुर्सी पर बैठे हैं लेकिन उनका परिवार कैसी आम जिंदर्गी जी रहा है। नरेंद्र मोदी के बड़े भाई सोम भाई मोदी खुद तो मानते हैं कि वो नरेंद्र मोदी के भाई हैं पर उन्हें पता है कि प्रधान मंत्री के लिए सिर्फ सवा सो करोड देश बासियों में से एक है। चोटे भाई पंकज भाई गुजरात सरकार के माहिती विभाग में साधारन सी नौकरी करते हैं दूसरे बड़े भाई अमरुद भाई एक प्राइवेट कमपनी में फिटर के तौर पर रिटायर हुए हैं आज भी उनके परिवार में से किसी ने एरोप्लेन अंदर से नहीं देखा मोधी जी के दूसरे चोटे भाई प्रहलाद मोधी एक फेर प्राइस शॉप चलाते हैं उनकी प्रिचानवे साल की माताजी थे माताजी नोडबंदी के बाद पैसे निकालने के लिए खूद लाइन में खड़ी दिखी थी अब जब हम छोटे थे तो हमारा गुजारा करने के लिए बे अडोस पडोस के घरों में नरेंद्र बोधी के चचेरे भाई अशुक भाई आट बाई चार फीट के किराय की दुकान में पतंग पटाके और नाश्ति बिचते हैं बड़े चचेरे भाई भरत भाई एक पेट्रोल पंपर अटेंडेंट है और उनकी पत्मी रमीला बहन बड़नगर के अपने चोटे से घर में ही खाने का सामान बिचती है पीसरे चचेरे भाई चंद्रकांथ एक गौशाला में बतोर हेलपर काम करते है चोटे चचेरे भाई अर्विन भाई एक स्क्राप डीलर है जबकि पाँचवे चचेरे भाई भोगी लाल ग्रॉसरी शॉप चलाते हैं चाजा कांती लाल और जैनती लाल बिटाय टीचर्स हैं जैनती लाल की बेटी लीना की शादी एक बस कंड़क्टर से हुई है मतलब की देश के प्रदान मंत्री का जीजा एक बस कंड़क्टर है परिवार को मोदी जी पर बड़ा गर्व महसूस होता है लेकिन उन्होंने इस बात का कभी गलत इस्तमाल नहीं किया जिसने अपने परिवार वाद से कितना बड़ा पॉलिटिकल एमपायर खड़ा किया और बिहार के लालू प्रसाद भी अर्बों खर्बों के खुटा लेकर अपने खांगदान को माला माल कते आए हैं कश्मीर में भी लोगों का जो होना हो बो हो लेकिन अब्दुल्ला परिवार के एश और आराम में कोई कमी नहीं आई अब जरा सोचिए नरेंद्र मोदी ऐसे कैसे प्रधान मंत्री है जो इतने बड़े पतपर होने के बावजूद अपने परिवार के लिए कुछ नहीं करते हैं क्यों? जवाब साफ है ये 25-50 लोग नहीं बलकि सावा सो करोड भारतिय ही उनका परिवार है जरा सोचिए क्या देश को ऐसा निस्वार्ध फ्रधान मंत्री कभी मिला है? क्या तो कभी मिलेगा? ये जरा सोचिए ये नहीं करते हैं